हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग डिवीज़न ऑफ Whole Numbers के बारे में सीखेंगे। तो ये उसके कुछ रूल्स हैं, बेसिक रूल्स। जैसे, जैसे अगर दो Whole Numbers को हम लोग डिवाइड करते हैं तो आंसर होल नंबर हो सकता है या नहीं भी। Number divided by itself gives one as quotient, number divided by one gives the quotient as a number itself. ये बेसिक्स ही हैं जो आप लोग ओवर the years पढ़े हैं। तो a multiplication fact of two distinct and non zero whole numbers gives two division fact. जैसे four into five equal twenty, तो twenty divided by five equal to four, twenty divided by four equal to five. Zero divided by any number gives the quotient as zero. ये ओनली बेसिक से, इसमें कुछ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप डिवीज़न करते हैं, डिवीज़न सही है या गलत उसको चेक करने के लिए एक फार्मूला होता है, dividend equal to divisor into quotient plus remainder. मान लीजिए ये एक डिवीज़न है, तो ये डिविज़र है, ये डिविडेंड है, ये क्वोशेंट है और ये रिमाइंडर है। ये मैं एक सिंपल डिवीज़न प्रोसेस दिखाई हूँ, इसको देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि डिविडेंड, रिमाइंडर, क्वोशेंट और डिविज़र किसको बोलते हैं। अभी एग्जाम्पल्स करेंगे। तो ये एग्जाम्पल 10 है, find the least number that should be subtracted from 1000 so that 30 divides the difference exactly. इसका मतलब है कि 1000 से हम कौन से छोटे नंबर को माइनस करेंगे ताकि 30 के साथ वो नंबर एग्जैक्टली डिविजिबल होगा। माइनस करने के बाद जो नंबर मिलेगा वो 30 के साथ एग्जैक्टली डिविजिबल होगा और हमारा रिमाइंडर ज़ीरो होगा। ऐसे आप समझ सकते हैं 1000 से कुछ भी छोटे नंबर को, यहाँ लीस्ट नंबर होना चाहिए, मैं बस नंबर लिखी हूँ। किसी भी छोटे नंबर को माइनस करने से हमें जो भी आंसर मिलेगा वो आंसर को अगर हम 30 के साथ डिवाइड करेंगे तो हमारा रिमाइंडर ज़ीरो आएगा। ये उसका बेसिक कॉन्सेप्ट है। ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है तो मैं दो मेथड से इसको समझाऊंगी, इसको थोड़ा अच्छे से समझिए। एक फर्स्ट मेथड से हम लोग अभी करेंगे।
तो पहले हम लोग 1000 के साथ 30 को डिवाइड करेंगे, तो 33 जा 90 माइनस करने से 10 और ये 0 ऊपर से नीचे आएगा। अगेन 33 जा 90, इसको माइनस करने से फिर 10 मिलता है हमको। अभी देखिए 10 हमारा एक्स्ट्रा है, ऐसा हम सोच के चल सकते हैं। तो अगर ये जो एक्स्ट्रा नंबर है उसको हम लोग निकाल देंगे तो हमें जो नंबर मिलेगा that number 30 के साथ एग्जैक्टली डिवाइड हो सकता है। तो अगर हम 1000 से 10 को माइनस कर देंगे तो हमें 990 मिलेगा। तो 990 30 के साथ एग्जैक्टली डिवाइड हो सकता है। और एक बार समझाती हूँ, ये 1000 डिवाइडेड बाय 30 करने से हमें 10 रिमाइंडर मिलता है, तो 10 हमारा एक्स्ट्रा है। अगर हम एक्स्ट्रा चीज़ को निकाल देंगे तो हमें जो नंबर मिलेगा वो नंबर 30 के साथ एग्जैक्टली डिविजिबल होगा, यानी कि वो नंबर के साथ हम लोग अगर 30 को डिवाइड करेंगे तो हमारा रिमाइंडर 0 होगा। तो अगर हम 10 को हटाते हैं, इसको कैसे हटाएंगे, 1000 से 10 माइनस करेंगे तो हमें 990 मिलेगा। अभी देखिए 990 डिवाइडेड बाय 30, 33 जा 90 माइनस 9, ये 0, 33 जा 90 माइनस करेंगे तो रिमाइंडर 0 होता है, यानी कि 990 के साथ 30 एग्जैक्टली डिविजिबल होता है। ये एक प्रोसेस है। तो एक्स्ट्रा को निकालने से हमें जो भी नंबर मिलेगा 30 के साथ वो नंबर एग्जैक्टली डिवाइड हो जाएगा। अभी सेकंड प्रोसेस से हम लोग समझेंगे। अगर ये प्रोसेस से आपको समझ नहीं आता तो इस प्रोसेस से हम लोग समझेंगे। मान लीजिए आपके पास 1000 लड्डूस हैं या टॉफ़ीज़, कुछ भी, मैं यहाँ लड्डूज एग्जाम्पल लेके समझा रही हूँ। आपके पास 1000 लड्डूस हैं और कुछ बास्केट्स हैं। आपको ईच बास्केट में या वन बास्केट में 30 लड्डूस डालने हैं। तो आप बास्केट्स में 30 30 करके लड्डूस डालते जाइए, तो टोटल 33 बास्केट्स में हमारा 990 लड्डूस आ जाएगा। एक्स्ट्रा हमारा 10 लड्डू बचेगा।
तो अगर हम ये एक्स्ट्रा बास्केट में जो लड्डू है इसको निकाल देंगे या हटा देंगे तो हमारे पास जितने भी लड्डूस हैं, यानी कि 990 लड्डूस, टोटल लड्डूस, तो total laddoos in 33 baskets equal to 33 into 30 equal to 990। तो इतने बास्केट्स में, 33 बास्केट्स में हमारे 990 लड्डूस फिट हो गए। तो 10 लड्डू जो बचते हैं, अगर हम इस एक्स्ट्रा लड्डू को निकाल देंगे तो हमारे जितने भी लड्डूज रहेंगे वो एग्जैक्टली 33 बास्केट्स में फिट हो जाएंगे। तो ये 10 लड्डू को हम निकाल देंगे तो हमारे पास 990 लड्डूज बचेंगे। तो 990 पाने के लिए हमें 1000 से 10 को माइनस करना पड़ेगा। तो एक्स्ट्रा लड्डू निकालने से, 10 निकालने से हमें 990 आंसर मिलेगा। तो ऐसे भी आप समझ सकते हैं। और एक बार मैं समझाती हूँ। अगर ये दो एग्जाम्पल्स जो एग्जाम्पल 10 और 11 आप समझ जाएंगे तो Worksheet 6 करना आपके लिए बहुत इजी रहेगा। और एक बार समझिए, टोटल हमारे पास 1000 लड्डूस हैं। एक बास्केट में हम ओनली 30 लड्डूस डाल सकते हैं। तो टोटल बास्केट्स हमें 33 चाहिए, क्योंकि 33 बास्केट्स में हमारे 990 लड्डूस फिट हो जाएंगे और हमारे पास 10 लड्डू एक्स्ट्रा बचेंगे। अगर हम ये 10 लड्डूस को निकाल देंगे या रिमूव कर देंगे तो हमें जो नंबर मिलेगा उस नंबर से 30 एग्जैक्टली डिवाइड हो जाएगा। तो 10 लड्डू को हटाने से आउट ऑफ टोटल हमें 990 मिलता है। तो 990 30 के साथ एग्जैक्टली डिवाइड होता है। तो लीस्ट नंबर हमारा 10 है। So 10 should be subtracted from 1000 so that the difference that is 990 is exactly divisible by 30. तो इसका आंसर 10 ही है। तो आप दोनों मेथड से समझ सकते हैं, बट प्रोसेस इसका ऐसे ही करना पड़ेगा। तो 1000 डिवाइड बाय 30 ऐसे 10, 1000 माइनस 10 इक्वल टू 990, फिर लास्ट में ये लिखना पड़ेगा। अभी ये एग्जाम्पल करेंगे, एग्जाम्पल 11। इसमें दिया गया है find the least number that should be added to 1000 so that 35 divides the sum exactly, यानी 1000 के साथ किसी नंबर को हम लोग ऐड करेंगे, जो भी आंसर मिलेगा आंसर को डिवाइडेड बाय 35 करने से रिमाइंडर हमारा ज़ीरो आएगा। तो पहले हम लोग 1000 डिवाइड बाय 35 करेंगे। यहाँ पे बुक में 24 ये आंसर दिया है, बट ये 28 होगा। तो 35 टू जा 70, 100 से 70 माइनस करने से 30, फिर ये ज़ीरो आएगा। 35 एट जा 280 माइनस करने से 20। अभी देखिए हमारे पास 20 एक्स्ट्रा है। अगर क्योंकि हम 35 से डिवाइड कर रहे हैं तो अगर हमारे पास और 15 एक्स्ट्रा होता तो हमारा रिमाइंडर ज़ीरो होता। तो 15 पाने के लिए हम लोग 35 माइनस 20 करेंगे तो आंसर 15 मिलेगा। अभी थोड़ा लड्डू के एग्जाम्पल से हम लोग समझेंगे। मान लीजिए हमारे पास 1000 लड्डूस हैं, हम लोग उसको बास्केट में डालेंगे और एवरी बास्केट में ओनली 35 लड्डू ही फिट होते हैं। तो हम लोग ऐसे बास्केट में डालते जाएंगे तो 28 बास्केट्स में हमारे 980 लड्डू फिट हो जाएंगे और 20 जो दूसरा बास्केट रहेगा एक्स्ट्रा बास्केट, उसमें ओनली 20 लड्डूस बचेंगे। अगर इसमें और 15 लड्डूस हम लोग डाल देंगे तो बास्केट में फिट हो जाएगा, 35 हो जाएगा। ऐसे हम लोगों को सोचना है। तो 15 लड्डूस पाने के लिए हम लोग 35 माइनस 20 करेंगे तो आंसर हमारा 15 होगा। और एक बार अच्छे से समझिए, टोटल लड्डूस मान लीजिए 1000 है, हमारे पास कुछ बास्केट्स हैं जिसमें ओनली 35 लड्डू से फिट होते हैं। तो हम लोग बास्केट्स में डालते जाएंगे 35 लड्डूस ईच, तो हमारा टोटल 28 बास्केट्स में 980 लड्डूस फिट हो जाएंगे। अभी जो एक्स्ट्रा बास्केट होगा उसमें ओनली 20 लड्डू हम लोग जो रिमेनिंग 20 लड्डूस है उसको डालेंगे। अगर बास्केट को फिट करना है विथ लड्डू तो हमें एक्स्ट्रा 15 लड्डूस चाहिए। तो 15 हम लोग कैसे डिराइव करेंगे? 35 माइनस 20 इक्वल टू 15 करके डिराइव करेंगे। तो 15 लड्डूस अगर हमारे एक्स्ट्रा होंगे बास्केट में फिट हो जाएगा और टोटल 1000 के साथ और 15 होने से हमारा जो नंबर आएगा यानी कि 1015 नंबर, वो 35 से भी एग्जैक्टली डिवाइड हो जाएगा।
तो हम लोग 15 पाने के लिए 35 माइनस 20 इक्वल टू 15, तो 15 अगर 1000 के साथ ऐड करेंगे तो 1015 जो नंबर आएगा वो एग्जैक्टली डिविजिबल बाय 35 होगा। तो ऐसे दो प्रोसेसेस से आप समझ सकते हैं, लेकिन रिटन प्रोसेस यही होगा। 1000 divide by 35, 20, difference between the divisor and the remainder is 35 minus 20 equal to 15. Therefore, 15 should be added to 1000 so that the sum 1015 is exactly divisible by 35. अभी हम लोग वर्कशीट 6 का फर्स्ट क्वेश्चन करेंगे। ये divide and check your answer, ये आप लोग बहुत सारा किए हैं क्लास 5 में या क्लास 4 में। ये फर्स्ट क्वेश्चन है 2781 डिवाइडेड बाय 35, तो 35 7 या 245 माइनस करने से 33 आता है और 1 नीचे आएगा तो 331 होता है। 35 9 या 315 माइनस करने से 16, तो रिमाइंडर 16 आता है। तो हमें पता है divisor into quotient plus remainder equal to dividend. तो यहाँ पे डिविज़र 35 है, क्वोशेंट ये है 79, रिमाइंडर ये है और ये डिविडेंड है। तो ऐसे इसको लिखेंगे, divisor into quotient plus remainder equal to divisor 35 है, 35 इंटू 79 प्लस 16। अभी ये दोनों को मल्टीप्लाई करने से यहाँ पे हमें 2765 मिलता है और 16 उसके साथ ऐड करने से हमें 2781 मिलता है, which is equal to the dividend. तो ब्रैकेट में फिर हम लोग चेक लिखेंगे, इसको ऐसे लिखते हैं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ 511 इंटू 9 करने से 4599 आता है, फिर माइनस करने से 328 आता है, 7 नीचे आएगा। 511 इंटू 6 करने से 3066 आता है, तो माइनस करने से 221 आता है। ये मैं जो पेंसिल में लिखी हूँ, these are only for explanation. तो ये डिविज़र, ये क्वोशेंट, ये रिमाइंडर और ये डिविडेंड। तो चेक अभी लिखेंगे, we know divisor into quotient plus remainder equal to dividend. तो डिविज़र यहाँ पे जो जो है क्वोशेंट 96 है, रिमाइंडर 221 और डिविडेंड इक्वल टू 49277। अभी divisor into quotient plus remainder करेंगे तो डिविज़र 511 इंटू 96, इसको करने से 49056 आता है और रिमाइंडर उसके साथ ऐड करेंगे 221 करने से 49277 आता है, which is equal to dividend, bracket में फिर लिखेंगे चेक्ड।
ये सी क्वेश्चन है 7335 डिवाइड बाय 122, तो 122 6 या 732 माइनस करने से 1 5, फिर ऊपर से नीचे आएगा 122 0 ज़ा 0, तो रिमाइंडर हमारा 15 आता है। ये डिविज़र, ये क्वोशेंट, ये डिविडेंड और ये रिमाइंडर। फिर अभी चेक करेंगे। We know divisor into quotient plus remainder equal dividend. Here divisor 122, quotient 60, remainder 15 और डिविडेंड 7335 है। तो divisor into quotient plus remainder equal to 122 into 60 plus 15। अभी देखिए 122 इंटू 6 732 है, तो 122 इंटू 60 यानी कि 732 में एक ज़ीरो ऐड हो जाएगा, 7320। तो 7320 ये दोनों को मल्टीप्लाई करने से 7320 आता है और 15 के साथ ऐड करने से 7335 आता है, which is equal to dividend. Bracket में लिखेंगे चेक्ड। तो ये उसका है एडिशन। ये डी क्वेश्चन है 64895 डिवाइड बाई 247, तो 247 टू या 494 माइनस करने से 154 आता है, 9 नीचे आएगा, तो 247 6 या 1482 माइनस करने से ये दोनों को 67 आता है और 5 ऊपर से नीचे आएगा। तो अगेन 247 इंटू टू करने से 494 आता है, माइनस करने से 181 आता है। फिर अभी चेक करेंगे तो ये डिविज़र, क्वोशेंट, डिविडेंड, रिमाइंडर ये सब लिख लेंगे हम लोग, ये फॉर्मूला में डालेंगे फिर। तो divisor into quotient plus remainder equal to, ये दोनों को मल्टीप्लाई करने से ये प्रोसेस है हमारा 64714 आता है, प्लस इसमें 181 करने से 64895 आता है, which is equal to dividend. तो ये चेक्ड है। तो ये हमारा क्वेश्चन 1 ख़त्म होता है और बुक में जो क्वेश्चंस दिए हैं उसका एक्सप्लेनेशन भी ख़त्म होता है। मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में फर्दर जो क्वेश्चंस हैं उसको सॉल्व करके दिखाऊंगी। Thank you.